Hi, this is N H Green from Greene English. आज हम NARRATION में OPTATIVE SENTENCE को चेंज करना सीखेंगे। Optative सेंटेंस वैसे सेंटेंस होते हैं जिसमें ब्लेसिंग, प्रे, कर्स और विश ऐसे सेंस का बोध होता है। ऐसे सेंटेंसेस जो हैं मे से शुरू होते हैं, कभी-कभी मे हिडन भी रह सकते हैं और सेंटेंस के अंत में एक्सक्लेमेशन मार्क्स होता है। तो यहाँ पे पहला सेंटेंस जो है, Ranjan said to him may you live long. यहाँ पे ब्लेसिंग की जा रही है, आशीर्वाद दिया जा रहा है कि तुम्हारी उम्र, अ, जो लंबी हो, मे यू लिव लॉन्ग। तो यहाँ पे ब्लेस का सेंस है। The saint said may God help him, ईश्वर तुम्हारी मदद करे। यहाँ पे प्रे किया जा रहा है तो यहाँ पे प्रे का सेंस है। Manjeet said may the king live long, राजा की उम्र लंबी हो, यहाँ पे एक विश है। Rajkumar said to him may you die, तो यहाँ पे कर्स है कि तुम मर जाओ, वह मर जाए, सॉरी तुम मर जाओ, तो यहाँ पे जो है ये कर्स है। ओके, अब जब इसे हम चेंज करते हैं तो रिपोर्टिंग वर्ब को अगर ब्लेस का सेंस हो तो ब्लेस लगाएंगे, अगर प्रे तो प्रे, विश विश और कर्स तो कर्स। तो यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब जो हमारे पास है वो है सेड टू, सेड, सेड और सेड टू। तो इन्हें हम चेंज करेंगे ब्लेस्ड में, प्रेड में, विश्ड में और कर्स्ड में। उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास को हटा के वहां पे हम डैट लगाएंगे और, अ, मे you die या मे you live long है, इसे असर्टिव यानी स्टेटमेंट में चेंज करेंगे जो यू मे लिव लॉन्ग होगा, और मे को हम माइट में चेंज करते हैं। तो सबसे पहले पहला सेंटेंस हम चेंज करते हैं, रंजन सेड टू जो है ब्लेस में चेंज हो जाएगा तो ब्लेस्ड हिम, डैट लगेगा। ओके, डैट के बाद इन्हें हम स्टेटमेंट में चेंज करेंगे तो हो जाएगा you may live long. Okay, तो यू जो है सेकेंड पर्सन है, तो ये रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट से चेंज होगा, तो यहाँ ऑब्जेक्ट हिम है तो यू को हिम के अनुसार चेंज करेंगे तो ये ही हो जाएगा। ओके, मे माइट में चेंज हो जाएगा, ही माइट लिव लॉन्ग, और लास्ट में हम फुल स्टॉप देंगे, एक्सक्लेमेशन मार्क्स हटाएंगे। दूसरा सेंटेंस है, यहाँ पे प्रे का सेंस है तो द सेंट प्रेड डैट लगेगा। मे गॉड हेल्प यू को चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा गॉड मे हेल्प यू, तो गॉड मे माइट में चेंज हो जाएगा। हेल्प यू जो है यहाँ पे, यू जो है आ, ये ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन है। ओके, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट से चेंज होता है, तो यहाँ पे हम मी भी लगा सकते हैं या मी की जगह हिम, हर भी में भी इस्तेमाल चेंज कर सकते हैं। तो the saint prayed that God might help me भी लगा सकते हैं, हिम भी लगा सकते हैं। हिम हमने यहाँ पे लगा दिया क्योंकि अगर रिपोर्टेड स्पीच के अंदर सेकेंड पर्सन हो और रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट नहीं हो तो उस कंडीशन में रिपोर्टिंग उस, उस कंडीशन में जो है सेकेंड पर्सन को जब हम चेंज करते हैं तो वो फर्स्ट पर्सन या थर्ड पर्सन में चेंज हो जाता है। ओके, तीन नंबर देखते हैं। मंजीत सेड, तो यहाँ विश है तो विश विश्ड कर देंगे, Manjeet wished, same same that लगेगा, डैट के बाद इसे हम चेंज करेंगे, may the king live long का the, the king may live long हो जाएगा, तो द किंग मे का माइट हो जाएगा और लिव लॉन्ग होगा, फुल स्टॉप लास्ट में लगेगा। Rajkumar said to him may you die, तो यहाँ पे कर्स का सेंस है, यहाँ पे जो है कर्स का सेंस है, तो राजकुमार कर्स्ड हिम, डैट लगेगा, इसे हम स्टेटमेंट में चेंज करेंगे तो यू मे डाई हो जाएगा। यू जो है ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है रिपोर्टिंग वर्ब के, तो हिम के हिसाब से ये ही हो जाएगा। ओके, मे माइट में बदलेगा और डाई, सॉरी डाई के बाद यहाँ पे हम फुल स्टॉप लगाएंगे। कभी-कभी क्या होता है कि मे नहीं रहता तो उस कंडीशन में मे जो है हम खुद से लगा देंगे। जैसे यहाँ पे मे गॉड हेल्प की जगह गॉड हेल्प यू होता तब भी इसका sense may God help you का ही आता, या, आ, मे यू डाई की जगह यू डाई होता तब भी हम मे जोड़कर और सेम सेम ऐसे चेंज करते हैं। तो आज हमारा Optative सेंटेंस भी खत्म हो चुका है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस को देखेंगे। Thanks for watching.